Hello friends, recipe pitaara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे अरबी के पत्तों से मसाला सब्जी। यह सब्जी उन लोगों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है जो अरबी के पत्ते खाना पसंद नहीं करते हैं। तो मैंने लिया है यही आठ से दस अरबी के छोटे-छोटे पत्ते। पत्तों को साफ पानी से धो करके छोटे-छोटे टुकड़ों में कटिंग कर ले। जिस तरह से हम साग बनाने के लिए कटिंग करते हैं साग की, तो उसी तरह से मुझे कटिंग करनी है। तो इस तरह से मैंने पत्तों को काट लिया है। अब मैंने लिया है एक मिक्सिंग बाउल। मिक्सिंग बाउल में एक बड़ा चम्मच लेंगे चावल का आटा और इसी के साथ लेंगे एक बड़ा चम्मच बेसन। आप चाहें तो यहाँ पर केवल चावल के आटे से या केवल बेसन से भी बना सकते हैं। तो चावल का आटा बेसन मैंने रख दिया है। इसमें लेंगे आधा चम्मच जीरा। टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे लाल कुटी हुई मिर्च या तो हरी मिर्च का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और लेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो क्योंकि मैंने पत्तों को पानी से धो लिया है तो मैं इसमें पानी नहीं ऐड करूँगी, पत्तों से ही मुझे आटे को मिक्स करना है। यदि ज़रूरत पड़े तो कुछ पानी की छींटे डाल करके मिक्स कर सकते हैं। तो अभी मैं बिना पानी डाले ही इसे मिक्स करूँगी। तो मिक्स देखिए बन करके हो गया है रेडी। अब इसे मैं एक किनारे रख दूँगी और लेंगे हम कोई भी कढ़ाई या पैन, मोटी तली की होनी चाहिए। तो मैंने पैन में तेल डाल दिया है सब्ज़ी बनाने के लिए। तो तेल को गर्म होने देंगे। इसमें मैंने मेथी के दाने, थोड़ी सी जीरा और थोड़े से लाल मिर्च लिया है और इन मसालों को थोड़ा सा चटकने देंगे। इसके साथ ही दो से तीन चम्मच लहसुन का दरदरा पेस्ट लिया है। पेस्ट डालकर 10 से 15 सेकंड के लिए भूनेंगे। और इसके साथ ही मैंने 250 ग्राम प्याज का भी इसी तरह से दरदरा पेस्ट बनाकर लिया है, तो उसे भी मैं डाल दूँगी और मसाले को अच्छी से एक अच्छी खुशबू आने तक भुनेंगे। इसके साथ ही मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूँगी, इससे प्याज जल्दी से गल जाते हैं। तो इसके अलावा मुझे नमक नहीं डालना है। ध्यान रखें कि जितनी सब्जी के लिए आवश्यकता होगी उतना नमक मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो प्याज का कलर चेंज हो गया है, प्याज अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें मैं डालूँगी आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिए का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च का पाउडर मैंने थोड़ा सा तीखा वाला लिया है, तो इसे कलर भी अच्छा आता है और सब्जी में टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। सभी मसाले को एक साथ भून लेंगे। मसाले जलने ना पाए इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दे रही हूँ। पानी के साथ मसाले को भूनकर रेडी करेंगे। तो पहले मसाले को दो मिनट भून लेंगे। इसके बाद टमाटर का पेस्ट मैंने बनाया है तो उसे भी मैं इसमें डाल दूँगी। तो मसाले को भूनते हुए लगभग दो मिनट हो गए हैं। अब मैं इसमें टमाटर का पेस्ट डाल दूँगी।
टमाटर पेस्ट डालने के बाद मसाले को ढककर भुनेंगे। इससे मसाले बहुत ही अच्छे से भुनकर रेडी हो जाते हैं और सब्ज़ी में खुशबू भी मसालों की बरकरार रहती है। अरबी के पत्तों की सब्ज़ी मेरे घर में बहुत ही ज़्यादा पसंद की जाती है तो आप भी इस तरह से अपने घर में सब्ज़ी बनाइएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि यह सब्ज़ी किस किस को पसंद आई। तो आपको देखकर पता चल रहा होगा कि मसाले बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। मैं इसमें ऐड कर देती हूँ लगभग एक गिलास पानी, क्योंकि मुझे अभी मसाले को और भी पकाना है। तो पानी डाल करके मसाले में अच्छे से उबाल आने देंगे। इसके साथ ही मेरे पास जाली वाली थाली है जिसमें हम मोमोज़ वगैरह बनाते हैं। तो थाली को इस तरह से पैन के ऊपर रख देंगे। थाली को मैंने हल्का सा ग्रीस कर लिया है और जो मैंने अरबी के पत्तों का मिक्स बना करके रखा है तो मिक्स से पकौड़े का शेप देते हुए इस थाली में मैं रखूँगी चारों तरफ़। तो इस तरह से छोटा छोटा शेप देंगे। छोटा शेप रहेगा तो पकौड़ियाँ जल्दी से पक भी जाएँगी और सब्ज़ी में डालने के लिए इसकी कटिंग मुझे नहीं करनी पड़ेगी। तो सारी पकौड़ियों को जाली में मैंने रख दिया है। अब इसे किसी ऐसे ढक्कन से ढकना है जिससे भाप बाहर ना आने पाए और पकौड़ियाँ बहुत ही जल्दी पक जाएँ। तो लगभग आठ से नौ मिनट के बाद मैंने चेक किया, पकौड़ियाँ पूरी तरह से पक चुकी हैं। बीच में आप इसे खोल करके चेक भी कर सकते हैं। तो अभी थाली हटाकर मसालों को भी चेक कर लेते हैं। वाह, मसालों से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और मसाले भी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। तो अभी मैं मसालों में पानी ऐड करूँगी ग्रेवी के लिए। तो सब्ज़ी बनाने के लिए जितनी ग्रेवी की आवश्यकता होगी मैं उसमें उतना पानी ऐड कर दूँगी। यह सब्ज़ी थोड़ी सी रसीली ही पसंद की जाती है। तो इस तरह से मैंने एक गिलास इसमें पानी ऐड कर दिया है और अब मसालों में अच्छे से उबाल आने देंगे। तो जब तक मसालों में एक अच्छा उबाल आ रहा है, तब तक यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर बेल आइकन के घंटे को प्रेस करें, जिससे मेरे द्वारा शेयर की जाने वाली हर डिलीशियस वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो मसालों में उबाल भी आ रहा है। अब इसमें मैंने जो पकौड़ियों को बॉयल करके रखा है उसे डाल दूँगी और मसालों के साथ लगभग चार से पाँच मिनट तक पकाएँगे। तो सब्जी को ढककर पकने देते हैं। यदि अरबी के पत्तों की यह रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, अपने फैमिली मेम्बर, अपने फ्रेंड ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो देखिए अरबी के पत्तों की ग्रेवी वाली सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बन कर के रेडी है। ये सब्ज़ी को आप पूरी या पराठे के साथ खा सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।